Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे चटपटे Aloo ki sabzi। तो देख लेते हैं हम उसे कैसे बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने मसाले लिए हैं और प्लेट में मैंने Ingredients लिए हैं, जिसमें मैंने दो प्याज को बारीक काट लिया है और फिर साथ ही साथ मैंने यहाँ पर दो hari mirch को भी काटा है बीच से, और फिर मैंने लगभग 1 से 2 inch तक के adrak को भी अच्छे से finely chop करके और 7 से 8 lahsun की kaliyan को भी अच्छे से बारीक chop कर लिया। तो दोस्तों, अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो मेरे channel को ज़रूर कीजिए subscribe और हाँ, bell icon दबाना ना भूलिएगा ताकि आपको मेरे channel की आने वाली videos की notification सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ पर भी मैं आपको थोड़ा क्लोज़अप शॉट दिखा रही हूँ Ingredients का। तो ये मैंने बीच से काटी हैं मिर्चियाँ, आप भी ये बात ध्यान रखें, आप चाहें तो finely chop करके भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने करीबन 5 से 6 टेबलस्पून तेल लिया है, उसे अच्छे से गर्म किया और साइड पर यहाँ पर मैंने कुकर लिया है, इसमें मैंने आलू उबाले हैं, उबलने रखे हैं, जिन्हें हमने धोकर उबालने रखा है। और इस साइड अभी मेरा ऑयल अच्छे से गर्म हो रहा है। तो अब मैं इसके अंदर अपने मसाले डालूंगी। तो इसके अंदर सबसे पहले मैंने धनिया डाला है, फिर जीरा डाला है, फिर मैंने इसके अंदर ये methi dana है 1/4 teaspoon के करीब वो डाला है। इन सारे Ingredients मैंने कितने कितनी मात्रा में लिए हैं वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में बता दूंगी। और अब हम इसके अंदर सबसे पहले प्याज डालूंगी मैं। तो यहाँ पर मैंने अपना प्याज इसके अंदर डाल दिया और फिर मैं इसके अंदर hari mirch भी डाल दूंगी और हम इसे सौटे कर लेंगे जब तक ये हल्का सा गोल्डन ब्राउनिश कलर में ना आ जाए। तो अभी मैं इसे अच्छे से सौटे कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हैं Onion ने अपना कलर चेंज कर दिया, वो थोड़ा ब्राउनिश से कलर में हो गया है। तो अब यहाँ पर मैं अपना Ginger और garlic डाल रही हूँ, जो मैंने लिया lahsun और adrak। इन दोनों को डालकर मैं इन्हें भी अच्छे से मिला लूँगी। और फिर मैं इसके अंदर Namak डाल रही हूँ स्वाद अनुसार, और साथ ही साथ मैं इसके अंदर हल्दी भी डाल रही हूँ। आप हल्दी की मात्रा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं, या आप 1/4 से 1/3 teaspoon के करीब डालें। और फिर यहाँ पर मैं ये Chilly powder डाल रही हूँ 1/4 teaspoon। आपकी मर्ज़ी, आप जितनी मिर्च खाना पसंद करें उस हिसाब से आप Chilly powder की मात्रा ज़्यादा या कम कर सकते हैं।
तो अब यहाँ पर मैंने आलू लिए हैं। तो दोस्तों ये मैंने करीबन 300 से 400 ग्राम तक के आलू लिए हैं। आप देख सकते हैं मैंने इन्हें मोटा मोटा काटा है। तो अब हम इस आलू को भी अपने जो हमने मिक्सचर रेडी किया था उसमें डाल देंगे और हम इसे अब अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि हमारा जो ये जो हमने तड़का बनाया था ये आलूओं के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। तो इसके इसके ऊपर मैंने Garam Masala स्प्रिंकल कर दिया था, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है इसमें। तो अब मैं इसे Garam Masala डालकर इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर दूँगी और ये बन हमारी सब्ज़ी बनकर हो गई है रेडी। आप देख सकते हैं मैंने साइड पर ये एक कटोरी में सब्ज़ी ली है और साथ ही साथ मैंने इसका रैप भी बनाया है। मैंने सबसे पहले रैप के अंदर टोमेटो केचप डाली और उसके बीच में ये इसे स्टफ़ करके दी है। आप भी ये आइडिया यू ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब एंड हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपसे अगली बार मिलेंगे एक ऐसी ही अमेजिंग और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए stay fit and stay healthy.